दोस्तों, आज हम लोग Matter और Material के बारे में पढ़ेंगे। प्रतिदिन हम लोग अलग-अलग तरह के पदार्थों का, मटेरियल्स का इस्तेमाल करते हैं, वस्तुओं का इस्तेमाल करते हैं। सारी वस्तुएँ या कोई चीज़ Matter का बना होता है। Matter उसे कहते हैं जो कुछ वज़न रखता है, मास रखता है, साथ-साथ कुछ जगह छेकता है, उसे Matter कहते हैं। यानी anything that has mass and that occupies space is called matter. For example air, water, rocks etcetera. इसका मतलब जो भी चीज़ें हम लोग अपने चारों तरफ देखते हैं, चाहे पानी हो, घर हो, मकान हो, ईंट हो, पत्थर हो, बलून हो, हवा हो, सारी चीज़ें Matter की बनी हुई होती हैं। यानी कि हम लोग बोल सकते हैं Solid, लिक्विड और गैस, ये जो तीनों स्टेट है ये Matter का होता है। Solid का डिफिनिट शेप एंड साइज होता है, यह कभी नहीं बदलता। जैसे pen, pencil, bricks, chair, toys, ये कभी नहीं अपना ना ही रूप बदलते ना ही अपना आकार बदलते। लिक्विड, लिक्विड का अपना डिफिनिट क्वांटिटी होता है, वॉल्यूम होता है, इनका ना ही शेप होता है ना ही साइज होता है। जिस वस्तु में इसको रखते हैं उसके हिसाब से यह अपना रूप बना लेता है। लिक्विड जो होता है ये ईज़िली फ्लो हो जाता है, इसको हम लोग दूसरी चीज़ों में ढाल भी सकते हैं, जैसे पानी, दूध, ऑयल, पेट्रोल एक्सेट्राज। गैस, गैस का ना ही शेप होता है ना ही आकार होता है, यह किसी भी दिशा में फैल जाता है, फ्लो हो सकता है। इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं गैस को हम लोग देख नहीं सकते, केवल इसको सूंघ सकते हैं या महसूस कर सकते हैं। जैसे water vapour, cooking gas, oxygen, carbon dioxide, फूलों की खुशबू, इस तरह का जो भी एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं ये सारा हमारा गैस का एग्जाम्पल होता है। जब हम लोग Matter को ठंडा करते हैं या गर्म करते हैं तो कुछ Matter ऐसे भी होते हैं जो अपनी स्थिति में परिवर्तन कर लेते हैं, जैसे पानी को यदि हम ठंडा करते हैं तो ये आइस बन जाता है और जब गर्म करते हैं तो वेपर बन जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि पानी तीनों फॉर्म में पाया जाता है, solid, liquid and gas. Solid means ice, liquid means water, gas means vapour. The process of changing of liquid into solid is called freezing. मतलब लिक्विड से Solid में बदलने की प्रक्रिया को फ्रीजिंग बोलते हैं। Solid से लिक्विड बनने की प्रक्रिया को मेल्टिंग बोलते हैं। लिक्विड से गैस बनने की प्रक्रिया को इवोपरेशन बोलते हैं। गैस से लिक्विड बनने की प्रक्रिया को कंडेंसेशन बोलते हैं। इन सारी चेंजेस प्रक्रियाओं को हम लोग फिजिकल चेंजेस बोलते हैं। इसका मतलब हम लोग बोल सकते हैं all materials are made up of matter. कुछ Matter हमारे इन्वायरमेंट में, नेचर में बिल्कुल ऐसे ही पाए जाते हैं जिसको हम लोग नेचुरल Material बोलते हैं, जैसे पत्थर, मिट्टी, पानी, प्लांट एक्सेट्राज। और कुछ Material जिसको हम लोग खुद से बनाते हैं, जिसको हम लोग सिंथेटिक Material या मैनमेड Material बोलते हैं, जैसे प्लास्टिक, पेपर, फर्नीचर, ब्रिक्स इत्यादि। दोस्तों, अभी हम लोग Matter और Material पढ़ रहे थे। अगले वीडियो में हम लोग Matter और Material का सेकेंड पार्ट पढ़ेंगे, जिसमें Material का काइंड्स पढ़ेंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मटेरियल्स होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। Thanks for watching Pragyan Pathshala. इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सारे बच्चे इससे लाभान्वित हो सकें। और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, क्योंकि अगले चैप्टर की आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके और आप लाभान्वित हो सकें। तब तक के लिए जय हिंद।